नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुशील पुनिया और आप देख रहे हैं JINU GROUP SERVICES। दोस्तों, आज फिर मैं आपके लिए लेकर के आया हूं एक धमाकेदार न्यूज जिसे सुनकर उठ सकते हैं आपके दिलो दिमाग के फ्यूज। तो क्यों ना दोस्तों शुरू करें आज की लेटेस्ट न्यूज। दोस्तों, पिछले दिनों Rajasthan और मध्यप्रदेश में हुई किसान कर्ज माफी की घोषणा पर भाजपा ने कांग्रेस सरकार पर हमला करना शुरू कर दिया है। केंद्रीय रेल राज्य मंत्री मनोज सिन्हा ने आरोप लगाया है कि 8 एकड़ से लेकर 19 एकड़ जमीन के मालिक कांग्रेस नेताओं का कर्जा माफ हो रहा है, जबकि एक आम आदमी यानी आम किसान जिसके पास 2-3 एकड़ ही जमीन है उसे किसान कर्ज माफी योजना का फायदा नहीं मिल रहा है। सिन्हा ने इस किसान कर्ज माफी योजना को छलावा बताया है कि कर्ज माफी की जो बड़ी रकम है वो कांग्रेस कार्यकर्ताओं के खातों में जाती है। राज्य मंत्री सिन्हा ने कहा कि हाल ही में संपन्न हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने किसान कर्ज माफी का वादा किया था, लेकिन सरकार आने के बाद किसानों के साथ छल करने का काम किया है। दोस्तों, अगर मध्य प्रदेश सरकार की किसान कर्ज माफी योजना को देखा जाए तो कुछ किसानों का कर्ज सिर्फ सतानवे रुपये, सिर्फ सड़सठ रुपये, एक सौ तेरह रुपये, दो सौ सतासी रुपये इस तरह से माफ़ किया गया है। एक टीवी न्यूज़ के मुताबिक कुछ किसानों पर पचास हजार से लेकर 2 लाख रुपए तक का कर्जा था, जो उन किसानों ने बैंकों से अपनी ज़मीन पर लिया था। लेकिन किसान कर्ज माफी योजना की लिस्ट में उनका कर्ज माफ हुआ सिर्फ सड़सठ रुपये से लेकर के दो सौ सत्तासी रुपये तक। क्या ऐसी स्थिति में किसान सड़सठ रुपये का क्लेम लेने के लिए भी अधिकारियों के ऑफिस के चक्कर काटेगा? क्या वो अधिकारियों के कार्यालय में चक्कर लगाता रहेगा सड़सठ रुपये का क्लेम लेने के लिए? वहीं Rajasthan में डूंगरपुर जिले में कर्ज लेने वाले किसानों का नाम ही सूची में नहीं है, बल्कि उनकी जगह कांग्रेस कार्यकर्ताओं के नाम सूची में है। ऐसे भी किसान शामिल हैं जिनके पास 18 एकड़ तक जमीन है और उनका कर्ज माफ किया गया है। Karnataka में किसानों को गिरफ्तार किए जाने और कथित आत्महत्या के मामले में भी मामले भी सामने आए हैं। मध्य प्रदेश, Rajasthan, Karnataka और Punjab में हजारों की संख्या में ऐसे किसानों की कर्ज माफी दिखाई जा रही है जिन्होंने बैंक से कभी लोन लिया ही नहीं। इसी बीच Rajasthan में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने सफाई देते हुए कहा कि ऋण को लेकर किसानों के साथ घिनौना मजाक भाजपा ने किया है। किसान किसी एक पार्टी के नहीं होते हैं, प्रदेश के किसानों को न्याय का इंतजार है। लेकिन दोस्तों, जो सच है वो तो सच ही रहेगा। अपने सभी को पता है, सभी काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल्स पर दिखाया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में काफ़ी किसानों के साथ छलावा हुआ है और उनका सिर्फ सौ रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये तक ही कर्जा है वो माफ़ किया गया है। दोस्तों, ये आज की लेटेस्ट न्यूज़ थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देवें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेवें। मिलते हैं अगली नई वीडियो, नई योजना, नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।